नमस्कार, आप देख रहे हैं News Watch India और मैं हूं आपके साथ सत्यम गौर। आम आदमी पार्टी को एक और बड़ा झटका लगा है। दिल्ली की एक अदालत ने आम आदमी पार्टी के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री manish sisodia को जमानत देने से इनकार कर दिया है। कोर्ट ने हवाला दिया है कि अगर manish sisodia को जमानत दे दी जाती है तो वो सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं और जांच को प्रभावित भी कर सकते हैं। आपको बताते चले कि कोर्ट ने 24 मार्च को फैसला सुनाते हुए सुरक्षित रख लिया था, जिसके बाद अब कोर्ट ने यह बड़ा फैसला सुना दिया है, जिससे कि आम आदमी पार्टी को एक बड़ा झटका लगा है। बताते चले कि शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी के नेता manish sisodia को अरेस्ट किया गया था, जिसके बाद उन्होंने जमानत के लिए अर्जी दाखिल की थी, जिसके बाद कोर्ट से आम आदमी पार्टी के नेता manish sisodia को यह बड़ा झटका लगा है। इस वक्त की यह अहम जानकारी है। स्पेशल जज एम के नागपाल ने 24 मार्च को जमानत याचिका पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज करते हुए कहा कि अभी अगर manish sisodia को जमानत दे दी जाती तो जांच को प्रभावित कर सकते हैं और सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं। कोर्ट ने कहा manish sisodia के खिलाफ गंभीर आरोप लगे हैं। कोर्ट ने कहा सिसोदिया की भूमिका के बारे में जांच अभी पूरी नहीं हुई है, ऐसे में अभी इस स्टेज पर सिसोदिया को जमानत पर नहीं छोड़ा जा सकता। कोर्ट ने आगे कहा कि मामले में सह आरोपियों के खिलाफ अभी जांच जारी है। कोर्ट ने आगे कहा कि मामले में महज सात आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई है, दूसरे आरोपियों के खिलाफ जांच जारी है। आर्थिक अपराध की जड़ें गहरी होती हैं। वहीं इस पूरे मामले को लेकर सीबीआई ने भी दलील रखी है। सीबीआई के अधिवक्ता ने सिसोदिया की जमानत याचिका का विरोध करते हुए कहा है कि इससे जांच प्रभावित होगी। भले ही सिसोदिया के देश छोड़कर जाने का जोखिम नहीं है, लेकिन निश्चित रूप से वह सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं। इस बात को नजरअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। वहीं सिसोदिया की जमानत याचिका में दलील दी गई थी कि उन्हें हिरासत में रखने से कोई सार्थक मकसद पूरा नहीं होता, क्योंकि मामले में सभी बरामदगी पहले से ही की जा चुकी हैं। उन्होंने कहा सीबीआई के बुलाए जाने पर वह जांच में शामिल हुए। इस मामले में गिरफ्तार किए गए अन्य आरोपियों को पहले ही जमानत दी जा चुकी है।